Hello friends welcome back to my channel. सभी त्यौहार अब आने शुरू होने ही वाले हैं। सबसे पहले Raksha Bandhan आने वाली है तो चलिए एक बहुत ही बढ़िया मिठाई की recipe आपसे शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए कोई भी कप ले लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। ये मिठाई इतनी ज़्यादा इजी है जो मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगी मिलती है और एंड रिजल्ट देख के आप चौंक जाने वाले हो तो वीडियो को छोड़ेगा नहीं। सबसे पहले एक कप काजू ले लिया है और इसे मैं फ्रीज़र में रख दूँगी thirty to thirty five minutes के लिए ताकि ये कड़क हो जाए। तो फ्रीज़र सेक्शन में आपको रख देना है। और यहाँ चलिए मैं अपने मिनी गार्डन में आ गई हूँ और मैंने यहाँ पान का पौधा लगाया है तो उसी में से मैं ये पत्ते तोड़ रही हूँ। आप चाहे तो मार्केट से भी ला सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ये मिठाई बनने वाली है। और ये देखिए पालक मैंने कट करी थी, फिर से पालक उग गई है और इसे मैं ऐसे ही खा लेती हूँ फ्रेंड्स वॉश करके, मुझे बहुत अच्छा लगता है सलाद में पालक खाना। तो चलिए यहाँ पान के पत्ते ले लिए हैं और इसकी जो डंडी है ये सबसे पहले मैं तोड़ लूँगी और इसे अच्छी तरह से अब मैं वॉश कर लेती हूँ। और वॉश करने के बाद आप इसे पैड ड्राई कर ले इस तरह से, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारी मिठाई टिकी रहेगी एटलीस्ट हफ्ता दस दिन के लिए, इसलिए आपको ये स्टेप करना है। इसे साइड में रखती हूँ। और अब चलिए यहाँ प्लेट ले लिया है और ये मैंने छोटू सा मिनी सा मेरा ग्रेटर ले लिया है। ये स्पेशली मैंने ड्राई फ्रूट्स के लिए ही रखा हुआ है। तो ये गैजेट तो सभी के घर पे होना चाहिए। ड्राई फ्रूट्स मुझे चाकू से काटना, नाइफ से काटना बिल्कुल पसंद नहीं है। इससे एकदम ईजिली ये कट जाता है, ईजिली चॉप हो जाता है फ्रेंड्स। तो मुझे तो ये बहुत पसंद है। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करिएगा। इनफैक्ट मैं सात से आठ साल से ये यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने काजू अच्छी तरह से चॉप कर लिए हैं और इसमें अटैचमेंट भी है पीछे, आप मोटा पतला जैसा चाहिए वैसे आप इसको कर सकते हैं। अब यहाँ मैंने बादाम ले लिया है और बादाम को भी मैंने ग्रेट कर लेती हूँ। और मैं क्या करती हूँ, एक साथ ना ज़्यादा करके एक डब्बे में भर कर उसको फ्रिज में रख देती हूँ। फिर जब चाहिए recipe में इंक्लूड कर सकती हूँ। तो मोटे पतले जैसे आपको चाहिए उस हिसाब से आप इसको स्लाइस कर सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही अच्छा गैजेट। ऐसे गैजेट से हमारा काम जल्दी हो जाता है फ्रेंड्स। तो ऐसे गैजेट्स तो हमारे किचन में होना ही चाहिए। तो यहाँ काजू बादाम को अच्छी तरह से चॉप कर लिया है मैंने। अब चलिए यहाँ एक बोल ले लेती हूँ और एक स्टफिंग यहाँ हम प्रिपेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो काजू बादाम हमने चॉप किए थे वो ले लूँगी। एक चौथाई कप के करीब ही लिया है मैंने। साथ ही में कटे हुए मैं यहाँ पिस्ता भी ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा इलायची पाउडर, इलायची और जायफल का पाउडर ऐड किया है और एक बड़ा चम्मच हम गुलकंद का ऐड कर लेंगे। और साथ ही में इसमें मैं ऐड कर रही हूँ rose petals, dry rose petals है फ्रेंड्स। और ये जो पान के पत्ते हैं इसको आपको इस तरह से चॉप करना है जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए इस तरह से आप पतला पतला इसको स्ट्रिप्स में कट करें और फिर सीज़र के हेल्प से इसे चॉप करते जाएं। ये पान फ्लेवर वाली जो मिठाई है बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स और काजू के साथ बना रहे हैं और आपको जितना मीठा चाहिए उस हिसाब से आप गुलकंद कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़े से पान के पत्ते मैं इस तरह से अलग से रख रही हूँ, इसे गार्निशिंग के लिए मैं ऊपर से यूज़ करूँगी, तो इसे साइड में रख देते हैं। तो यहाँ हमारी स्टफिंग ऑलमोस्ट रेडी है, बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स इसे बनाना। अगर आपके पास गुलकंद नहीं है तो आप इसके बदले खजूर ले सकते हैं या मुनक्का जो आता है वो ले सकते हैं, उसको चॉप करके मतलब उससे मिठास आप इसमें दे सकते हैं। तो ये मेरी स्टफिंग रेडी हो गई और काजू भी यहाँ अच्छी तरह से फ्रीज़ हो गया है, देख सकते हैं आप इसकी कटोरी कितनी ठंडी है। तो ऐसे काजू हमें चाहिए, थोड़े कड़क हो जाएंगे अगर आप फ्रीज़र में रखेंगे तो इससे पीसने में आसानी होती है। तो देख सकते हैं आप कितने ठंडे काजू है। फटाफट से इसे मिक्सी में डाल के पल्स मोड पे पीस लेती हूँ, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना है, डायरेक्ट फ्रीज़र में से निकाल के आपको पीस लेना है। अब हम इसे छान लेंगे, छानना कंपलसरी नहीं है, अगर आपको लग रहा है मोटे पीसेस है तभी आप छानिएगा, अदरवाइज़ आप डायरेक्टली भी ले सकते हैं। तो यहाँ काजू का जो हमारा पाउडर है ये बनके रेडी है। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ मैंने एक मोटे तले का बर्तन ले लिया है, ये मेरे लोहे का बर्तन है फ्रेंड्स, अभी नया लिया है मैंने और सबसे पहले इस पर मिठाई बनाऊँगी मैं। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स आधा कप के करीब शुगर, तो आपके हिसाब से आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं, और एक चौथाई कप पानी ले लिया है। और चलिए फटाफट से इसे हम मेल्ट कर लेते हैं। यहाँ हम चाशनी प्रिपेयर करेंगे। तो कैसी चाशनी चाहिए, एक तार की हमें चाशनी चाहिए। तो इस चाशनी को बनाने में हार्डली तीन से चार मिनट लगेंगे। ये देखिए एक तार की चाशनी बन गई है। तो बस इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको क्या करना है, गैस को फटाफट ऑफ करना है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। और एक चम्मच देसी घी ऐड करेंगे और इसे मिला लेंगे। ऐसा ही करना है, अगर गैस ऑन करके करेंगे तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पक जाएगी और फिर ठीक नहीं बनेगी recipe. अब काजू पाउडर और दो चम्मच मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है। मिल्क पाउडर ऐड करना भी टोटली ऑप्शनल है, बट इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो चलिए इसे मिक्स कर लिया है। अब फिर से मैं गैस फ्लेम को ऑन कर लेती हूँ और इसको लो फ्लेम पे अब पकाएंगे सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद आप देखेंगे कि ये अपना साइज़ छोड़ने लग गया है और कंटिन्यूस चलाना है, बिल्कुल छोड़िएगा नहीं, अदरवाइज़ ये नीचे लग सकता है। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से घूम रहा है, लोहे का पैन है और इसमें हमने सिर्फ एक चम्मच घी डाला है और ये बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। तो बस ऐसी ही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब मैंने गैस को ऑफ कर लिया है। पैन गरम है तो पैन में ही मैं दो मिनट और ऐसे ही होने दूंगी। तो देखिए ये इकट्ठा होने लग गया है। तब आपको क्या करना है, पार्चमेंट पेपर या कोई भी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक पेपर पे भी आप निकाल सकते हैं। पूरा का पूरा निकाल ले इस तरह से आप पूरा काजू का मिक्सचर। और अब आपको इसको इस तरह से नीड करना है, यानी मसलना है। जब ये गर्म है ना तभी आपको करना है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेंड्स आधा चम्मच के करीब देसी घी। इससे क्या होगा, मिठाई में हमारी शाइन बहुत अच्छी आएगी, मॉइस्ट रहेगी मिठाई। तो आधा चम्मच मैंने देसी घी डाल दिया है, यानी टोटल डेढ़ चम्मच घी का यूज़ किया है। अब इसे गरम गरम में ही हम इस तरह से मसलेंगे और चिकना करेंगे। ये देख सकते हैं आप कितना चिकना हो गया है और अभी काफ़ी गर्म है ये। अब मैं एक लोफ जैसा इसका बना लेती हूँ। ऐसे आपको परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही जस्ट रैंडम मैंने इसको स्पाइरल शेप में कर दिया, एक लोफ शेप दे दिया है और अब इसकी हम कटिंग करेंगे क्योंकि हम इसके कप्स बनाने वाले हैं। तो ये देखिए, मैंने रैंडम इसको कट भी कर लिया है, अभी काफ़ी गर्म है ये तो आपको गर्म गर्म में ही ये पूरा स्टेप करना है। एकदम हलवाई स्टाइल ये मिठाई बनने वाली है तो वीडियो को छोड़िएगा बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ छोटा साइज़ का मैंने पेड़ा ले लिया है और इसके कप्स बना लेंगे इस तरह से। बहुत ही आसान है, बट ये काम आपको थोड़ा फटाफट करना होगा। रिलैक्स मोड में फ़ैन ऑन करके नहीं करिएगा, अदरवाइज़ ये सेट हो जाएगा तो आपके कप्स नहीं बनेंगे। दूसरा भी एक तरीका बताऊँगी झटपट बनाने का, तो जो भी आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। तो इसके छोटे छोटे मैं इस तरह से फटाफट से कप्स बना लूँगी। ये देखिए, काजू के कप्स बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और सभी को बहुत पसंद आते हैं फ्रेंड्स, और एकदम अलग तरीके से हम इसे बना रहे हैं। तो मैंने यहाँ देखिए बहुत सारे कप्स बना लिए हैं और झटपट बन जाते हैं। एक साइज़ के पेड़े लेने हैं और इस तरह से जैसे मैं बता रही हूँ ऐसे करना है, या आप इसके बॉल्स भी बना सकते हैं। अब चलिए एकदम हलवाई स्टाइल बना रहे हैं, इसलिए मैं इस पर सिल्वर वर्क लगा रही हूँ। आप गोल्डन वर्क भी लगा सकते हैं, सिर्फ इसके एजेस एजेस पे कहीं कहीं लगाना है। वैसे मुझे ज़्यादा सिल्वर वर्क वगैरह यूज़ करना पसंद नहीं है, बट मैं थोड़ा सा इस पर लगा रही हूँ ताकि दिखने में भी प्रेजेंटेबल लगे, अच्छे लगे। बॉल्स में मैंने ये स्टफिंग ऐड करके इस तरह से बॉल्स बना ली हैं। तो अगर आपको कप्स नहीं करने तो आप इस तरह से इसके बॉल्स भी बना सकते हैं। तो हमारे कप्स यहाँ रेडी है काजू के और हमारी स्टफिंग भी रेडी है। चलिए फटाफट से इसको भर लेते हैं। तो ये एक मिठाई भी हो गई, एक मुखवास भी हो गया। तो रक्षाबंधन है, दिवाली है, बहुत सारे त्यौहार आ रहे हैं, गणेश उत्सव भी आता है, तो प्रसाद के तौर पे हम ये रेसिपी बना सकते हैं। तो देखिए एकदम लग रही है ना हलवाई स्टाइल। तो बीच में एकदम मज़ेदार मॉइस्ट ड्राई फ्रूट्स और पान फ्लेवर की स्टफिंग और बाहर काजू का फ्लेवर बहुत ही यम लगता है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से मैं सारे कप्स को भर लूँगी। और ये देखिए ये जो पान हमने पत्ते कट करे थे इसको मैं ऊपर से गार्निश कर लूँगी। इसके बदले आप रोज़ पेटल्स भी ऊपर से एक एक रख सकते हैं, या आप वो छोटे सौंफ के दाने आते हैं ना मीठे वाले, वो भी लगा सकते हैं। तो डेकोरेशन आप आपके हिसाब से कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे पान काजू कप्स बनके रेडी हैं। बहुत ज़्यादा डिलीशियस ये बने हैं, super soft, mouth melting and refreshing, क्योंकि ये पान फ्लेवर का है। ये देख सकते हैं, अगर आपने इसको अच्छे डब्बे में रख दिया ना तो ऐसा लगेगा कि मार्केट से ही लेके आए हैं। तो रेडी है फ्रेंड्स ऐसी मिठाई जो झटपट 10 से 15 मिनट में बन जाती है। तो कप्स बनाएं या लड्डू बनाएं, पर बनाएं ज़रूर ये रिफ़्रेशिंग मिठाई की रेसिपी। मज़ेदार है, टेस्टी है, यमी है, माउथ मेल्टिंग है। ये देख सकते हैं आप कितनी सॉफ्ट बनी है, मुंह में जाते ही घुल जाने वाली ये मिठाई घर पे बनाना 100% ज़रूरी है। बाहर से मिलावटी मिठाई खाना बंद करें, घर पे बनाएं और एंजॉय करें। Like, share and subscribe. Till then take care, bye bye.